आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question says explain how a square is a parallelogram. मतलब हमारे पास एक ये स्क्वायर सपोज कर लेते हैं ए बी सी डी और एक ये parallelogram है पी क्यू आर एस। हमें बताना है कि ये जो स्क्वायर है ये parallelogram कैसे है। तो हम सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ ऑफ parallelogram देखते हैं और देखते हैं कि वो प्रॉपर्टीज़ स्क्वायर में अप्लाई हो रही हैं या नहीं। प्रॉपर्टीज़ ऑफ parallelogram, सबसे पहली property opposite sides are equal, opposite sides are equal. Second property, opposite sides are parallel, parallel. Third property, जो सम ऑफ एडजेसेंट एंगल्स, मतलब ये वाला और ये वाला एंगल, ज़रूरी नहीं है 90 हो, इनका सम क्या होता है, लेकिन सम ऑफ एडजेसेंट एंगल मतलब angle S plus angle R होता है 180 डिग्री, मतलब सप्लीमेंट्री होता है इनका sum. That is sum of sum of adjacent angles is supplementary. ये हो गई तीन प्रॉपर्टीज parallelogram की। इसमें angle R plus angle Q भी एडजेसेंट एंगल है, तो इन दोनों का सम भी 180 डिग्री होगा। अब हम देखते हैं ये तीन प्रॉपर्टीज स्क्वायर में अप्लाई हो रही हैं या नहीं। अपोजिट साइड्स आर इक्वल, हाँ तो ए बी का अपोजिट साइड है डी सी, ये इक्वल है, और ए डी के अपोजिट है बी सी, तो ये भी इक्वल है। वैसे तो स्क्वायर में चारों साइड्स इक्वल होती है, मतलब अपोजिट साइड्स इक्वल होती है, मतलब फर्स्ट प्रॉपर्टी अप्लाई हो गई। Second, second property, opposite sides are parallel, A B parallel है सी डी के एंड ए डी पैरेलल है बी सी के, तो ये सेकंड प्रॉपर्टी भी अप्लाई हो गई स्क्वायर में। थर्ड प्रॉपर्टी कहते हैं angle S plus angle R equals to 180 degree, मतलब सम ऑफ एडजेसेंट एंगल्स is supplementary. Square में सारे एंगल्स 90 डिग्री होते हैं, ये 90 डिग्री और ये 90 डिग्री, फिर ये एंगल ए भी 90 डिग्री और एंगल बी भी 90 डिग्री। तो हम सम ऑफ एडजेसेंट एंगल्स कितना होगा देखते हैं। Angle C plus angle D देखते हैं, ये होगा 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री, मतलब कि 180 डिग्री। मतलब sum of adjacent angles square में वो भी 180 डिग्री होता है, मतलब थर्ड प्रॉपर्टी भी parallelogram की अप्लाई होगा स्क्वायर में। हेंस प्रूव्ड, मतलब कि एक स्क्वायर parallelogram का ही टाइप है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।